पाकिस्तान पर तो एक मेरा आखिरी सवाल ये, ये जो ऑब्सेशन विद कश्मीर है, ये जैसे कहते हैं हमारी शारग है जी, हमारी तो मतलब क्या कौन सी when, jugular when है, ये ये भी क्या आर्टिफिशियल कंस्ट्रक्ट है भाई? क्या उनका ऐसा क्या फंसा हुआ पाकिस्तान, पाकिस्तान का कश्मीर में?
इसमें मैं समझता हूँ दो बातें हैं। एक तो क्योंकि मुस्लिम मेजॉरिटी है तो वो समझते हैं कि हमारे पास आना चाहिए था। दूसरा पानी का मसला है।
ओके,
वहाँ जहाँ सी नदियाँ पाकिस्तान में जाती हैं सब कश्मीर से होके जाती हैं। इंडस, झेलम, चिनाब, रावी भी अपना जम्मू इलाके से आते हैं।
इस पर कंट्रोल चाहिए उनको।
इसको उनको कंट्रोल चाहिए।
ओके, और आपने इसमें यह भी लिखा है कि हमारा शायद पाकिस्तान पर अगर कोई लिवरेज है, मतलब कोई ऐसी बात जिस जिससे हम पाकिस्तान को कुछ हद तक अब मनवाने के लिए मजबूर कर सकें, तो वो भी पानी है।
हाँ, वो पानी है। पानी के ऊपर तो लड़ाई होती है वहाँ, पानी पानी के
लेकिन वो कहते हैं लेकिन सर लोग लोग कहते हैं कि हम उसमें भी बड़े लिबरल रहे हैं पाकिस्तान के साथ,
इंडस वाटर ट्रीटी ऐसी
बिल्कुल रहे हैं।
बहुत ज़्यादा
1960 की इंडस वाटर ट्रीटी हमने 80% पानी तो उनको दे दिया है, और जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या वेस्टर्न रिवर्स पे भी थोड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, और ईस्टर्न रिवर्स यानी कि सतलज, ब्यास और रावी 100% हम यूज़ कर सकते हैं, वो नहीं हमने यूज़ किया, वो भी जा रहा है, क्योंकि हमारे आपसी झगड़े हैं।
वो भी जा रहा है
पंजाब, हरियाणा, राजस्थान। पंजाब कहता है हम हरियाणा को नहीं देंगे, कोई राजस्थान को नहीं देगा। वो इंदिरा गांधी कनाल बननी थी, वो नहीं बनी है, और वेस्टर्न रिवर में आपने डैम नहीं बनाए। अब हम शुरू कर रहे हैं, हमने शुरू किया है, और मैं समझता हूँ कि पिछले 8-10 सालों से सरकार ने एक निर्णय लिया है कि जो हमारे हक हैं इन रिवर्स पर हम पूरी तरह से इस्तेमाल करेंगे। पर ये सारा पानी तो आप रोक नहीं सकते क्योंकि थोड़ी लीकेज होती है कुछ, पर मैं कहता हूँ कि अगर आप 5-10% भी कम कर दीजिए वहाँ तो आग लग जाएगी।
पाकिस्तान में।
वैसे ही उनकी पानी की बहुत कमी है और कोई वेस्ट इतना करते हैं, सारा जो सा पानी है पंजाब खा जाता है। और सिंध नदी जौन सी है, कहते हैं, मैंने देखा नहीं है, कि जब तक वो अरेबियन सी पहुंचती है सूखी हो जाती है, तो सारा पानी तो खा गए हैं ऊपर, तो सिंध वाले भी नाराज़ हैं।
तो अगर यहाँ थोड़ा भी टाइट किया हमने, वहां उनको प्रॉब्लम है।
थोड़ा भी टाइट किया तो मुश्किल हो जाएगी।
तो ना हमने हमने क्या हमने
हमने अब बाय the वे हमने पिछले साल कहा है कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को रीनिगोशिएट करना चाहते हैं,
रिव्यू
अच्छा, तो हमने जरूरत है इसकी तो सर, तो हमने नेकी कर दरिया दरिया में डाल को लिटरली ले लिया
तो एक थोड़ा बम तो हमने लगा दिया है ना। इसमें
हाँ,
कि ये जो मर्जी हमारे साथ करता रहे, हम इसको पानी भी देंगे।
नहीं नहीं, आ, आप नेकी करें वहां तक तो समझ में आता है, अपने नुकसान पर नेकी करें, अपने देश का हित जो है, मतलब जो जो नेशनल इंटरेस्ट है उस पर कॉम्प्रोमाइज कर जाएं, ये समस्या की बात है।
हम्म हम्म और वो बदला है पिछले दस साल में मोदी सरकार में।
बदलने की कोशिश हो रही है।
हाँ,
बदला है ये तो नहीं कह सकते, जब तक इंडस वाटर ट्रीटी जो है फिर से री नेगोशिएट नहीं होती है, उसको रिव्यू नहीं करते हैं, तब तक तो नहीं बदल सकते आप।
हम्म।
लेकिन आप जो है धीरे धीरे स्क्रू जैसे कहते हैं ना, टाइट किया जाता है, उस तरह से करना शुरू करें कि आपके हिस्से का जो पानी है वो ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू करें।
हम्म। ठीक है।
आ, आप आप इसको जो है लड़ाई का मुद्दा ना बनाएं, ये ये घोषणा ना करें कि हम बंद कर देंगे, फिर वो रोते हुए इंटरनेशनल फोरम फोरम पर जाएंगे कि देखिए जो है हमको बर्बाद करना चाहते हैं, मारना चाहते हैं। मतलब आप मारिए, रोने मत दीजिए।
मैंने तो कहा है कि अगर हम हमको ये कहना चाहिए कि देखिए हम पानी, हमें क्यों पानी चाहिए? कश्मीर की जनता के लिए। आप कहते हैं कि कश्मीर की जनता की भलाई के लिए आप सोचते हैं, तो कश्मीर की जनता तो चाहती है कि पानी और हो वहाँ।
ठीक है। हम्म।
एक और बात मैं कहना चाहता हूँ, नेहरू जी ने ये अपनी जौन सी हिंदुस्तान की बाउंड्रीज है ना, वो पोस्ट पार्टीशन इंडिया के फ्रेमवर्क में देखी हैं, स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क में नहीं देखी। इसलिए वो तो चाहते थे कि कश्मीर का बंटवारा हो जाए। किसी ने जब वो अफ़गानिस्तान, खान अब्दुल गफ़ार खान चाहते थे कि अफ़गानिस्तान हिंदुस्तान में रहे, नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं। बलूचिस्तान मौका था, इंडिपेंडेंट था, और उन्होंने कहा कि ज्वाइन करना है, नहीं नहीं नहीं।
तैयार थे।
बाद में ग्वादार पोर्ट ओमान के सुल्तान ने कहा कि आप ले लीजिए, नहीं नहीं नहीं। लोगों ने कहा पार्लियामेंट में, भाई कैलाश मानसरोवर तो हमारे धर्म स्थल है, तो वो कहें कि कोई समझदारी है, ऐसे ना करें। मतलब उनकी सोच, तिब्बत, ईस्ट तुर्किस्तान, सब कुछ,
सबसे बड़ी गलती तिब्बत है। अगर तिब्बत पर
मतलब आपने सोचा कि आपके जो से बाउंड्रीज हैं यहीं हैं, ये नहीं सो, जो जो अंग्रेज पॉलिटिकल बना गए, उन्होंने बाउंड्री नेपाल इंडिया की कर दिया, ठीक है ये ठीक है, नेपाल एक देश है।
जो अंग्रेज जो अंग्रेज बना गए वही।
भाई नेपाल था एक, वो तो आप नेपाल कभी जाएं तो कहेंगे ये देश मधेश परदेश, मतलब मधेश क्या था, देश के बीच में।
हाँ हाँ
तो नेहरू जी ने दूरंदेशी नहीं दिखाई।
वो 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 स्ट्रेटेजिक थिंकिंग नहीं थी, strategic view of India's borders.
वो थी सरदार पटेल में।
हाँ,
उनका दिसंबर 1950 का, उनचास का या 50 का लेटर, 50 का लेटर है, उसको आप पढ़ लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि नेहरू को स्ट्रेटेजिक उनकी थिंकिंग थी ही नहीं।
पचास पचास
हम्म।
जो
वो अपने ही एम्बेसडर को जो चीन में था उसकी आलोचना कर रहे हैं कि ये चीनियों से मिला हुआ है, ये वही बोल रहा है जो चीनी चाहते हैं। अगर तिब्बत पर चीन का कब्जा न हुआ होता तो चीन से हमारी सीमा ही नहीं होती।
करेक्ट।
हमारी सीमा तो तिब्बत के साथ है, चीन के साथ कभी नहीं थी।
हाँ।